तो स्वागत है आप सभी लोगों को एक बार फिर से तो आज हम copy emoji इस app का review करेंगे जो की अच्छा कासा app मुझे दिखा तो यह क्या करता है कि emoji को copy करता है तो उसका use आप कहीं पर भी कर सकते हुआ ठीक है किसी को message send करना हो या पिर कोई text वगर आपको type करना हो यह emoji जो होता है यह एक प्रकार का text होता है ठीक है तो यह app है इसका नाम है emoji to copy and paste ठीक है तो इसकी जो इसको लगबग 10,000 के ज़्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड किया है और इसकी rating है फोर ठीक है तो उतना डाउनलोड नहीं हुआ है बट अच्छा खासा है ठीक है आपक तो मैं इसके उपर open करता हूँ यार उपन करने के बाद यह add आ गई है तो इसको जो है मैं offline mode में भी इसका यूज कर सकता हूँ तो देखो यहाँ पर आपको open application पर क्लिक करना है कोई sign यह करने की कोई जरुद नहीं है तो आपको जो भी यहाँ पर emoji अच्छी लगे तो यहा इसके उपर जो है आपको क्लिक करना है तो इसके उपर मैंने क्लिक किया तो देखो यह copied हो गया तो copy होने के बाद इसको मैं paste करूंगा पेस्ट करने की थोड़ा नेट स्टार्ट करूंगा क्योंकि आपको जो है मैं practical करके दिखाऊंगा तो यह है Google तो यहां पर मैं जाता हूँ और इसको पेस्ट करता हूँ तो ठीक है तो यह है पेस्ट हो गया तो यह है यार इस तरीके से तुम इसका यूज़ कर सकते हो तो काफी अच्छा आप है हाला कि इसके जो weakness है इस एप के वो मुझे यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आपको जो style या फिर जो भी expression है वो आपको copy करना है शाहिद तो वो आपको बहुत ज़्यादा स्क्रोल करना पड़ेगा यहां कि अगर आपको कोई ऐसा इमोजी आपको देखना है जो आपको नहीं मिल रहा है तो उसके लिए आपको scroll करना पड़ेगा स्क्रोल करते रहो करते रहो करते रहो करते रहो सब्स मुझे इसको चुछ करना है तो यहाँ पर अगर इस developer ने इस सभी pictures को या फिर उस text को इमोजी को अगर यहाँ पर left side में फिर बीच में फिर last side में टॉप right में टॉप left में टॉप bottom में टॉप इस तरह के से इस इस अकेले screen में अगर 30-40 images होते तो थोड़ा आसान रहता हमको धुणने के लिए ठीक है पर कोई नहीं थोड़ा सा time आपको लगेगा कि किस emoji को आपको choose करना है तो इस तरीके से आप इसको scroll करें कर यार तुम अपना जो भी मनपसंद emoji है इसको तुम copy कर सकते हो ठीक है तो आपको सिर्प यहाँ पर click करना है उसके बाद यह automatically copy हो जाएगा ठीक है तो copy करने के बाद आप कहीं पर भी आपको जहां मनचाए वहाँ पर आप इसको paste कर सकते हो तो इस तरीके से तो यार तुम मैं इस एप को जो है यह तो नहीं आप है इसको मैं जो rating देता हूँ यार average 3.8 उसके लाएक है यह आप ठीक है उतना भी बुरा नहीं है उतना भी अच्छा नहीं है ठीक है कुछ कुछ चीज है इसको यहाँ पर improvement करनी पड़ेगी तभी यह लोगों को पसंद आएगा ठीक है